असलाम वालेकूम, वेलकम टू RSG Guiders मैं हूँ आपकी टीजर माहीन मदद और आज से शुरोड़ा है प्रेमियर पहले हम ये डिसकस करते हैं कि प्रेमियर होता क्या है प्रेमियर एक एड़ॉपी की वेबसाइट है जिसके अंदर हम एडिटिंग कर सकते हैं अब एडिटिंग करना क्यों जरूरी है फर एक्जेंपल हमने कुछ क्लिप्स लिये उन क्लिप्स के अंदर हमने बहुत सारी मिस्टेक्स भी कर ली अब प्रेमियर के जड़िये हम उन क्लिप्स को जोड़ कर एक अच्छा फिल्म बना सकते हैं जिसके अंदर हम सारी मिस्टेक्स जितनी हमने गलतियां करें उन सबको निकाल कर जो अच्छे अच्छे क्लिप्स होते हैं उनको साथ में जोड़ दे तो यही प्रेमियर का काम होता है आपकी वीडियो को एक अच्छी तरीके से प्रेजेंट करना लोगों के सामने तो चलो यह तो एक ऐसी वीडियो होती है कि आपका कैमरा एक जगा फिक्स होता है एक ही एंगल पर होता है तो आपने वीडियो की रिएट कर ली उसको एडिट कर लिया तो वो एजीली हो जाती है लेकिन अगर हम मूवीज देखे, ड्रामा देखे, ऐनिमेशन देखे तो उसके अंदर तो बहुत डिफरेंट एंगल में बहुत डिफरेंट शॉट्स लिया जाते है उसको एडिट करना जो मल्टी कैम से लिया जाते है उसको एडिट करना प्रीमियर का काम होता है अब एक एकजेमपल ले लेते हैं कि एक ड्रामा है, उसके अंदर एक शॉर्ट यहाँ से लिया है दूसरा शॉर्ट वहाँ से लिया है और तीसरा आपके सामने से लिया है इन तीनों को मर्च करकर पूरी एक विडियो बनाई जाती है जितने भी आपने clips लिए होते हैं, पूरी एक video, पूरे एक drama और पूरी एक movie में उसको create किया जाता है यही premiere का काम होता है, आपके clips को edit करना, उसमें images लगाना, उसमें sounds लगाना और आपके सामने इतनी अच्छी video को present करना अब बात यह करते हैं किया premiere use करना आप सब लोगों के लिए important है, देखें, दो categories आती है, एक होती है advance और एक होती है beginners beginners की बात करते हैं तो उनके लिए Filmora, Capcut, InShot, बहुत छोटी-छोटी software इसमें आप इजी आड़ेट कर सकते हो, birthday parties हो गई, आपके घड़के events हो गई, तो आप उसको easily आड़ेट कर सकते हो अब advance की बात करते हैं तो उसके लिए हमारे पास है Adobe का Premiere Pro CC and versions आते हो उसके, अगर आप Premiere सीखने के बाद को प्रोडक्शन पे जाते हैं तो आप के लिए बहुत अच्छी बात है, Premiere सीखे आप लो, उसके बाद अगर आप wedding functions को create करके edit करना चाते हैं, वो भी सही है, films and animations वनान उसके लिए Premiere सीखना बहुत जरूरी, Premiere चलाना है तो उसके लिए requirement की भी need होगी, तो कुछ लोग laptop के अंदर यूज करते हैं, कुछ लोग PC के अंदर यूज करते हैं, अब सबका processor अपना-पना अलग-अलग होता है, PC में कुछ लोगों की RAM हाय होती है, कुछ लोगों की low होत ताकि आपका interest बैठे Premiere के अंदर, जब आपका interest बैठ जाए, तो हाँ, आपको production के अंदर जाए, आप अपना खुद का PC ले ले, घर में बैठ के editing करें, फिर वो आपके ओपर depend होता है, अब इसकी requirement आपको अच्छी RAM चाही होती है, अच्छा graphic card चाही होता है, तो वो आपके PC के हिसाब से Adobe की Premiere website जो होती है उनकी, आपको उसके अंदर मिल जाएगा, Premiere के regarding, बहुत सी चीज़े मैंने आपको बता दी, क्या क्या होता है, Premiere क्या होता है, यूज करना जरूरी है के नहीं, अगर आपको advanced software चाहिए, तो Premiere is best, पर अगर नहीं चाहिए, छोटी-छोटी आप software में करना है आपको काम, तो आपके लिए बहुत फिल्मोरा है इतनी best step, वो भी आपके Premiere के जैसा काम करती है, advanced नहीं है, बट बिगनर्स के लिए best step है, आगर आप लोग बोलेंगे तो उसके ओपर भी classes लाऊंगी, उसके ओपर भी काम करूंगी, लेकिन I hope आपको मेरी Premiere की classes मे मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास्ते बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताके मेरी आने वारी हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, अलहाफिस